नमस्कार, आप देख रही हैं next9political byte, मैं हूं आपके साथ सिराज। सात चरणों के बाद अब लोकसभा चुनाव की समाप्ति हो चुकी है और ऐसे में सबकी निगाहें टिकी हुई हैं चार जून पर, क्योंकि चार जून को ही देश में जो है लोकसभा चुनाव के परिणाम आएंगे और हम जान सकेंगे कि आखिर किसकी सरकार बनने वाली है। लेकिन उससे पहले एग्जिट पोल में तमाम तरह की अलग-अलग सीटों को लेकर के अलग-अलग दावे किए जा रहे हैं। ऐसी एक सीट है काराकाट। बिहार की काराकाट सीट इस वक्त काफी ज्यादा चर्चा में है, इसलिए क्योंकि भोजपुरी सुपरस्टार Pawan Singh यहां से निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं और यहां से एनडीए के, अ, जो है उपेंद्र कुशवाहा चुनावी मैदान में है। लेकिन क्या Pawan Singh यहां से निर्दलीय चुनावी जीत दर्ज कर पाएंगे? क्या एनडीए मोदी लहर के बावजूद Pawan Singh के सामने यहां पे चारों खाने चित्त नजर आएगी? ये तमाम सवाल हैं जो कहीं ना कहीं काराकाट सीट को लेकर के, अ, जो है उठ रहे हैं। मेरे साथ नाजमीन है इस मुद्दे पर बातचीत करने के लिए। नाजमीन, जिस तरीके से देखा हमने कि आसनसोल से टिकट लौटाने के बाद, बंग-, पश्चिम बंगाल की आसनसोल से टिकट लौटाने के बाद Pawan Singh ने निर्दलीय चुनावी हुंकार भरा काराकाट सीट से। उसके बाद से देखा गया कि बीजेपी उन्हें पार्टी से निष्कासित कर देती है। यहां से एनडीए के उम्मीदवार हैं उपेंद्र कुशवाहा। उपेंद्र कुशवाहा एक बड़ा चेहरा है। क्या कुछ लगता है आपको मोदी लहर के बीच क्या Pawan Singh के लिए काराकाट में जीत हासिल करना आसान होगा? कौन आगे लगता है आपको?
देखिए, बिल्कुल अगर बिहार की बात करें तो बिहार की 40 लोकसभा सीट 4 जून को परिणाम, उससे पहले रुझानों का दौर शुरू और रुझानों के जरिए देखा जाए तो भारतीय जनता पार्टी बिहार में कहीं ना कहीं पिछड़ती हुई भी नजर आ रही है, या कहें कि ये आंकड़ा घट और बढ़ भी सकता है। लेकिन जहां तक देखा जाए तो बिहार में स्थिति एनडीए की पाँच साल बाद बद से बदतर होती हुई नजर आई, क्योंकि पाँच साल में इतना घटनाक्रम यहाँ पर देखने को मिला, जैसा कि महागठबंधन को तोड़कर एनडीए की तरफ बढ़ जाना नीतीश कुमार का। नीतीश कुमार नौवीं बार मुख्यमंत्री तो बनते हैं लेकिन जनता का भरोसा खो देते हैं, जिसका सबसे बड़ा खामियाजा ना सिर्फ अब जनता दल यूनाइटेड को बल्कि पूरे एनडीए को उठाना पड़ सकता है। और Karakat Lok Sabha seat की बात करें तो यहाँ पर हमेशा से जादू वामपंथी दलों का चलता हुआ नजर आया, यानी कि सीपीआई एमएल की बात करें तो यहाँ पर जीत दर्ज करता हुआ नजर आया। यहाँ पर तमाम पार्टियों ने चुनाव लड़ा, जेडीयू पार्टी भी चुनाव लड़ती हुई नजर आई, आरजेडी भी चुनाव लड़ती हुई नजर आई, लेकिन वो खासा असर नहीं देखने को मिला, बल्कि कांग्रेस पार्टी ने भी यहाँ पर जीत दर्ज की है। लेकिन यहाँ पर बात करें कि लगभग 2007 की बात कर लेते हैं तो उपेंद्र कुशवाहा यहाँ पर जीत दर्ज करते हुए नजर आए थे, लेकिन उसके बाद से उपेंद्र कुशवाहा इस सीट पर ना कभी जीत हासिल कर पाए, ना ही भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व से सीट दी गई। तो ऐसे में एनडीए की तरफ से मांग उपेंद्र कुशवाहा की बार-बार होती हुई नजर आई। उपेंद्र कुशवाहा यहाँ पर मांग कर रहे थे कि कम से कम तीन सीटें तो उन्हें मिलनी चाहिए। अब देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कई कार्यक्रम बिहार में करते हुए नजर आए, कई रैलियां बिहार में यहाँ पर नरेंद्र मोदी जी की देखने को मिली, लेकिन उपेंद्र कुशवाहा किसी शादी समारोह में चले जाते हैं लेकिन प्रधानमंत्री के कार्यक्रम में शामिल होते हुए नजर नहीं आते हैं। जो बड़ा कारण माना जाता है कि नाराज थे उपेंद्र कुशवाहा। एक सीट मिल जाती है, चुनाव लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं और काराकाट सीट पर चुनाव लड़ते हुए उन्हें यकीन नहीं था कि सिर्फ यहाँ राजा राम कुशवाहा से ही उनका मुकाबला है या कोई और भी प्रत्याशी उतरता हुआ नजर आएगा। लेकिन भारतीय जनता पार्टी को चुनौतियां देते हुए Pawan Singh यहाँ पर निर्दलीय चुनावी मैदान में उतर गए। बिहार में सबसे ज्यादा मजबूत स्थिति इस वक्त निर्दलीय प्रत्याशियों की देखने को मिल रही है। सिवान में हिना शाह, पूर्णिया में यहाँ पर पप्पू यादव और Karakat Lok Sabha seat पर Pawan Singh. और Pawan Singh के समर्थन में खेसारी लाल आ जाते हैं, Pawan Singh के समर्थन में हिना शहाब आ जाती हैं और वो ये कहती हैं कि वो हमारे भाई समान हैं और जीत हासिल वो वहां से जरूर करेंगे। खेसारी लाल तो प्रचार प्रसार करते हुए नजर आते हैं, उनकी पत्नी, उनकी माँ, सभी लोग प्रचार प्रसार करते हुए खेसारी लाल भी नजर आते हैं और Pawan Singh के लिए आरजेडी का समर्थन भी मिलता हुआ नजर आता है। अब देखिए, आरजेडी की तरफ से ये कहा जाता है कि Pawan Singh तो जीत रहे हैं और उपेंद्र कुशवाहा हार रहे हैं और उपेंद्र कुशवाहा हार रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी उन्हें निकालने की फिराक में है। लेकिन अब ये देखना होगा कि क्या वाकई उपेंद्र कुशवाहा की जो जमीनी हकीकत नजर आती है Karakat Lok Sabha seat पर, क्या इस पर भोजपुरी पावर स्टार का पावर चलता हुआ नजर आएगा या फिर नहीं। लेकिन उपेंद्र कुशवाहा की बात करें तो एनडीए में उनका कद कम लगातार होता हुआ दिखाई दे रहा है, जिसका खामियाजा हो सकता है कि इस बार वो चुनाव यहां से हार भी जाए।
नाज़मीन, आपने जिक्र किया कि जिस तरीके से Pawan Singh का जो है कहीं ना कहीं एक फिल्मी इंडस्ट्री की जो लोकप्रियता है वो कहीं ना कहीं चुनावी नतीजों में जो है काम आए, या फिर जिस तरीके से उन लगातार अपने गानों के जरिए, अपने फिल्मों के जरिए, अपने एक्शन के जरिए उनकी लोकप्रियता में बढ़ोतरी देखने को मिली है। जाहिर सी बात है भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री का एक बड़ा चेहरा है। क्या वो चुनाव में, चुनाव के परिणाम में मददगार होंगे? क्या जो जनता उन्हें कह सकते हैं उनके गानों के लिए जानती है, उनके फिल्मों से प्यार करती है, उसके लिए उनको प्यार करती है, तो क्या अब चुनाव में भी उनको वोट डालती हुई नजर आएगी? और यही वो बड़ा कारण है कि मोदी लहर के बावजूद यहां से उपेंद्र कुशवाहा पीछे हटते हुए नजर आ रहे हैं और Pawan Singh कहीं ना कहीं निर्दलीय चुनाव लड़ने के बावजूद उनकी जीत जो है वो सुनिश्चित मानी जा रही है, या फिर यूं कहें एग्जिट पोल में वो आगे जाते हुए नजर आ रहे हैं।
देखिए, बिल्कुल यहाँ पर कह सकते हैं क्योंकि वो ना सिर्फ एक्टर हैं बल्कि यहाँ पर एक सिंगर के रूप में भी नज़र आते हैं। कई गीतों को उन्होंने गाया है और कई एक्टिंग के ज़रिए बात करें तो भोजपुरी में एक बड़ा नाम यहाँ पर उनका बनता है। तो ऐसे में फैंस की बात करें, समर्थकों की बात करें तो वो तो हुजूम उनकी रैलियों में हमने देख ही लिया था कि कैसे जब खेसारी लाल भी आते हैं तो बड़ा जनसैलाब हमें Karakat Lok Sabha seat पर देखने को मिलता है। और खुद Pawan Singh ये दावा करते हुए नजर आते हैं कि Karakat सीट पर जनता बदलाव चाहती है, उपेंद्र कुशवाहा हो या फिर एनडीए का कोई भी यहाँ पर प्रत्याशी उतार दिया जाए, लेकिन हार का सामना उन्हें करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर जनता नाराज नजर आती है। आप देखिए कि Karakat Lok Sabha seat पर चुनाव होता हुआ नजर आया, लेकिन Pawan Singh ने आरोप लगाया यहां पर कि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से वोटर्स को धमकाया गया था, यहां पर जानबूझकर ऐसा माहौल क्रिएट किया गया था कि निर्दलियों को वोट ना ही दिया जाए, यानी कि वोट सीधे तौर पर एनडीए को मिलता हुआ नजर आए, जो तमाम पार्टियां हर राज्यों में लगाती हुई नजर आती हैं। आप देखिए सारण में जाएंगे तो एक हिंसा हो जाती है, राजीव प्रताप रूडी कह देते हैं कि आत्मरक्षा में गोलियां तो चलेंगी ही, तो ये सारे माहौल को क्रिएट करवाया जाता है या हिंसा को भड़काया जाता है, लेकिन उसके बावजूद भी काराकाट सीट पर दावा Pawan Singh का होता हुआ नजर आया और यही दावा साबित कर रहा है कि Pawan Singh को समर्थन उनके तमाम फैंस का तो मिल रहा है, लेकिन काराकाट की जनता का भी बखूबी मिलता हुआ नजर आ रहा है और यही बदलाव यहाँ पर देखने को मिल सकता है।
जी बिल्कुल, कहीं ना कहीं Pawan Singh को लगातार समर्थन मिल रहा है, जनता का प्यार मिला और जिस तरीके से Pawan Singh के समर्थन में खेसारी लाल आए, उसके बाद से जो उनका पूरा परिवार है वो आया। कहीं ना कहीं इस बात को अगर देखें हम तो भारतीय जनता पार्टी बखूबी समझती है कि Pawan Singh जो है वो कहीं ना कहीं सिर्फ काराकाट के आसपास के क्षेत्रों में ही नहीं बल्कि पूरे पूर्वांचली क्षेत्र में जहां पे भोजपुरी का प्रभाव रहता है वहां पे Pawan Singh की लोकप्रियता है। और जाहिर सी बात है कि Pawan Singh को जो है साफ तौर पर जिस तरीके से पार्टी से निष्कासित किया गया, उसके बाद से देखा गया कि भारतीय जनता पार्टी के लिए जो है वो मुश्किलें आने वाले समय में खासतौर पर विधानसभा चुनाव में भी कम नहीं होंगी। और जाहिर सी बात है कि Pawan Singh जो है साफ तौर पर कई मौकों पर कह चुके हैं कि कहीं ना कहीं समय आने पर सब चीजें जो है वो खुलकर बताई जाएंगी। क्या विधानसभा चुनाव में Pawan Singh कुछ बड़ा खेल करने वाले हैं? क्या कुछ कौन सी पार्टी का वो दामन थामेंगे? क्या वो आरजेडी में जाएंगे, कांग्रेस में जाएंगे या फिर अपनी खुद की पार्टी बनाएंगे? ये भी एक बड़ा सवाल है। फिलहाल Pawan Singh को लेकर के आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे next9political byte के साथ।